अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to spices and slices. आज की हमारी डिश तो हैदराबादी डिश है ही, साथ ही साथ जुमा स्पेशल भी है, क्योंकि ये हैदराबाद के तकरीबन घरों में बनता है, ख़ासकर जुमे के दिन। Bagara Khana, कद्दू का Daalcha Aur Ganwar ki Phalli। तो जल्दी से शुरू करते हैं हमारी आज की रेसिपी। पहले मैं शुरुआत करूंगी हमारे कद्दू के दालचे के साथ। दालचे के लिए मैंने यहाँ पर लिया है थ्री फोर्थ कप तुअर की दाल, यानी 175 ग्राम तुअर की दाल, छः से सात हरी मिर्च जिसको मैंने हाथ से तोड़ लिया है, एक कच्ची कैरी और कुछ कड़ी पत्ता। तुअर की दाल को दो तीन पानी से वॉश करने के बाद मैं इसमें इसमें ऐड किया है दो कप पानी, वन टीस्पून हल्दी पाउडर और साथ ही इसमें मैं ऐड कर दूंगी हमारे कच्ची कैरी, हरी मिर्च और कड़ी पत्ता। इन सब में मैं ऐड करूंगी वन टीस्पून तेल और हमें दाल को अच्छे से गला लेना है प्रेशर कुकर में। अब हम दालचे के लिए मटन हंडी तैयार कर लेते हैं। यहाँ मैंने लिया है 700gm Mutton, एक बड़ा प्याज को मैंने इसे रफली चॉप कर लिया है, वन टीस्पून हल्दी पाउडर, टू टीस्पून नमक, टू टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और साथ ही टू एंड हाफ टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। इन सबको हम हाथ से अच्छे से मिक्स करके हमें इसमें पानी ऐड कर देना है। ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है और हम इसे प्रेशर कुक कर लेंगे चार से पाँच सीटी तक धीमी आंच पर। मैंने एक कुकर में दाल गलने के लिए रख दी है और दूसरे छोटे से कुकर में हमारी मटन हांडी गल रही है। अब हम यहाँ पर हमारे गंवार की फली के लिए मटन हांडी बना लेते हैं। हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे जैसे हमने दालचे के लिए मटन हांडी बनाई थी। यहाँ पर मैंने लिया है हाफ के जी मटन, एक बड़ा प्याज, दो teaspoon ginger garlic paste, one teaspoon हल्दी पाउडर, टू टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे पाँच विसल तक कुक होने देंगे जब तक हमारा मटन अच्छे से गल नहीं जाता। अब हम हमारे दालचे की बाकी की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ मैंने लिया है एक बड़ा कद्दू, इसको मैंने लंबे SLICES में कट कर लिया है अच्छे से वॉश करके। और फिर यहाँ पर मैंने कुछ गरम मसाला लिया है, हाफ टी स्पून Shahzeera, छः सात इलायची, छः सात Daalchini के पत्ते और चार से पाँच Long. दालचे के लिए हमने जो मटन गलाया था वो अच्छे से गल चुका है। अब हम इसे एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और इसे अच्छे से भून लेंगे हाई फ्लेम पर। साइड में हमारी दाल अभी भी गल रही है। पाँच मिनट हमारे मटन हंडी को अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक बड़ा टमाटर स्लाइस किया हुआ और ये टमाटरों को भी अच्छे से सॉफ्ट होने तक हम भून लेंगे। Daalcha और फली के इंग्रेडिएंट्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी आपकी आसानी के लिए। टमाटर सॉफ्ट होने के बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़े से कड़ी पत्ता। साथ ही मैं इसमें ऐड कर दूंगी हमारा साबुत गरम मसाला और इसे दो मिनट के लिए भून लेंगे।
मटन की हंडी भुनकर रेडी है। हम इसमें ऐड कर देंगे कद्दू यानी Lauki और फिर इसे हल्के हाथ से हमारे मटन की हंडी के साथ टॉस कर लेंगे। साथ ही मैं इसमें ऐड कर दूंगी वन टीस्पून नमक और हाफ ग्लास पानी ताकि हमारे कद्दू सॉफ्ट हो जाए। अब हम इसे ढककर धीमी आंच पर 10 मिनट के लिए पकने देंगे। तब तक हम हमारी दाल को चेक कर लेते हैं। लीजिए, हमारी दाल भी अच्छे से गल के तैयार हो गई है। अब हम इसे मैश कर लेते हैं। दाल मैश करते वक्त मैंने इसमें ऐड किया है टू टीस्पून नमक। इस दाल को अच्छे से मैश करने के बाद मैं इसमें ऐड कर दूंगी एक गिलास पानी। दाल अभी रेडी है और कद्दू भी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। दाल को हम मटन की हंडी में ऐड कर लेते हैं। दाल और मटन को हम मिक्स कर लेते हैं और साथ ही इसमें ऐड कर देंगे कुछ और कड़ी पत्ता और फिर इसे एक बॉयल आने देंगे हाई फ्लेम पर। जैसे ही इस दालचे में बॉयल आ जाए हम इसे ढककर धीमी आंच पर 10 मिनट के लिए पकने देंगे। 10 मिनट के बाद हम चेक करते हैं, अगर आपका DAALCHA गाढ़ा हो गया है तो आप इसमें हाफ ग्लास पानी ऐड कर लें और फिर इसे और 10 मिनट दम पर पकने दें। नमक आप चेक कर लें क्योंकि हमने अच्छा खासा नमक ऐड किया था मटन की हंडी में, कद्दू में और दाल में। दालचे में हम फाइनली ऐड कर देंगे थोड़े से हरा धनिया और इसे 10 मिनट और दम पर पकाएंगे ताकि हमारा मटन की हंडी और दाल दोनों एक दूसरे के फ्लेवर्स अच्छे से मिक्स हो जाए। देखिए माशाल्लाह हमारा कद्दू का DAALCHA अब रेडी है। ये अच्छे से पक गया है और इस पे से हल्का सा तेल भी आ गया है, तो इसका मतलब अब ये बिल्कुल रेडी है और परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। अब हमारे फल्ली की तरफ चलते हैं। फल्ली के लिए हमने जो मटन गलाया था वो गल चुका है। अब हम इसे भी भून लेंगे एक पाँच मिनट तक हाई फ्लेम पर। यहाँ पर मैंने हाफ किलो GANWAR KI PHALLI ली है। इसको अच्छे से वॉश करके मैंने ड्रेन आउट कर लिया था इसका पानी। और दो मीडियम साइज़ आलू। मटन को भूनने के बाद मैं इसमें ऐड कर दूंगी हमारी GANWAR KI PHALLI और इसे प्रेशर कुक होने दूंगी दो सीटी तक हाई फ्लेम पर, थोड़ा सा पानी ऐड करके, क्योंकि ये GANWAR KI PHALLI जल्दी गलती नहीं है तो हम इसमें प्रेशर कुक कर लेंगे। लीजिए हमारी GANWAR KI PHALLI गल गई है, हम इसमें ऐड कर दें। फल्ली को प्रेशर कुक हमने कर लिया है। देखिए हमारी फल्ली भी गल चुकी है। फल्ली में ऐड करने के लिए मैंने यहाँ पर लिया था फ्रेश Methi एक बंच, इसको मैंने अच्छे से चॉप कर लिया है। अब हम आलू और Methi को साथ ही इसमें डाल देंगे और आलू को हम गला लेंगे बिल्कुल धीमी आंच पर एक दस मिनट के लिए। आलू ऐड करने के बाद आप हमेशा नमक चखा करें।
फली को हम दम पर छोड़ देते हैं एक दस मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पर। गर्मा गर्म सर्व करने के लिए रेडी है हमारी GANWAR KI PHALLI, गर्मा गर्म DAALCHA और साथ ही गर्मा गर्म Bagara Khana। बगारा खाने की रेसिपी मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दी है, अगर आपने नहीं देखी है तो कोई बात नहीं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी। आपके घर पे दावत हो या फिर जुमे का दिन हो, हैदराबाद के घर में ये कॉम्बिनेशन ना बने ऐसा हो ही नहीं सकता। इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। हम इंशाल्लाह जल्दी मिलेंगे फिर एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।